Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Team. तो यहाँ पे एक मैच होने वाला है इसराइल बास्केटबॉल लीग का। काफ़ी लोग हैरान हो रहे होंगे कि भाई मैं कब से बास्केटबॉल कवर करने लग गया, लेकिन मैं आप मेरे ना चैनल जाके देखो, मैं पहले बास्केटबॉल की टीम्स देता था, तो मैंने सोचा कि क्यों ना रिस्टार्ट कर दिया जाए, क्योंकि फुटबॉल के ज़्यादा मैचेस है नहीं। चाहूँ तो ध्यान लगा सकता हूँ, क्योंकि अब मैं फ्री हूँ, क्योंकि पिछला हफ्ता बहुत बिजी था, आपको रिप्लाई भी नहीं दे पा रहा था। तो इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस TELEGRAM CHANNEL पर। इसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बिल्कुल सेफ, आप आराम से जुड़ सकते हैं, कोई अलग बाजी नहीं। तो चलते हैं दोस्तों आगे। बात करूं मैं इस मैच की तो HJ vs HGG Israel basketball league. मैंने पिछले एनालिसिस, मैंने अपना एनालाइज किया तो मैंने एक चीज़ नोटिस की, अभी आपको बताता हूँ। आई जिफ को पिछले मैच के अंदर सब लोगों ने लिया जब क्रेडिट मेंटेन हो रहे थे। अब आज क्रेडिट नहीं मेंटेन हो रहे तो लोगों ने टॉप का प्लेयर छोड़ दिया। अभी इस बंदे की सिलेक्शन, अभी मैंने ना जब टीम क्रिएट की तो 25 थी और 20 हो गई, मतलब बढ़ने के बजाय और घट गई सिलेक्शन। ये चीज़ देख के मैं काफ़ी हैरान हूँ और ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है भाई। जितनी सिलेक्शन कम होगी उतना जीतने के चांस आपके ज़्यादा, क्योंकि अगर ये जितने पॉइंट मारेगा और ओपोनेंट की टीम में नहीं होगा उतने पॉइंट्स आपके धपाधप बढ़ेंगे, इस बात की गारंटी है। और आगे से बात करूँ टी ब्लैट की, तो यहाँ से लूँगा टी ब्लैट को। It's a normal player actually, maximum points तो ये नहीं देता, मतलब अगर आप समझो कि भाई 50 पॉइंट दे देगा, 60 दे देगा, ये है मेंटेनेंस वाला प्लेयर, मतलब 25 से 30 पॉइंट मेंटेन रखने वाला प्लेयर है, जो कि मुझे बहुत सही लगता है। एंड आगे से बात करूँ शूटिंग गार्ड की, अरे शूटिंग गार्ड ऑप्शन तो इनका पूरा खाली है। मैंने देखा कि शूटिंग गार्डर तो इनके पास है ही नहीं। अब यहाँ पे पहला एक प्लेयर है जिसका नाम है ईसिया केजेंस, जो कि अच्छा नहीं खेलता, रिकॉर्ड में काफ़ी खराबी है। तो मैंने सारे प्लेयर चेक किए तो मैंने कहा भाई इन सब में तो अच्छा यही है, तो ये प्लेयर को लेना एक तरह आपकी मजबूरी है या सेफ मान लो। और आगे से बात करूँ स्मॉल फॉरवर्ड की, यहाँ से लूँगा एन आर टी जी को, तो आर टी जी भी ज़्यादा पॉइंट्स अर्न करके नहीं देगा क्योंकि ज़्यादा मिनट खेलता ही नहीं, भले ये स्टार्टर फाइव में हो ना हो उससे मतलब नहीं, लेकिन मिनट्स से मतलब है कितने मिनट्स एक प्लेयर खेल रहा है। एंड आगे से बात करूँ ए सोहन की, तो आपको पता है कि आदि सोहन सबन स्टार्टर फाइव में नहीं आता, आपको पहले पता पता ही होगा। तो इस ये जो प्लेयर है ये भी मैं नॉर्मल के प्लेयर के क्रेडिट मेंटेन के प्लेयर पे ले रहा हूँ। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, इसका नाम है टी थॉमस। तो यहाँ पे मैंने थॉमस को ट्राई किया क्योंकि मैंने के ब्लैकशेयर को छोड़ दिया। किसके चक्कर में? आई जिफ के। बहुत बड़ा रिस्क है बट कोई बात नहीं, अच्छा सोचोगे तो अच्छा होगा। चाहूँ तो अभी भी इस प्लेयर को ले सकता हूँ ब्लैकशेयर को, बट ब्लैकशेयर को लेने का मन नहीं कर रहा यार, क्योंकि जिफ को छोड़ना मुश्किल है मेरे लिए। आगे से बात करूँ फ्लॉयड की, तो यहाँ पे जे फ्लॉयड को लूँगा। यहाँ पे आप फ्लॉयड को ज़रूर लेना क्योंकि काफ़ी लोग फ्लॉयड को छोड़ सकते हैं क्रेडिट मेंटेन करने के चक्कर में, बट फ्लॉयड को मत छोड़ना, एसपी रखना है इसको अपना स्टार प्लेयर कैप्टन। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है आई जेलमेसन, तो जेलमेसन तो स्टार्टर फाइव में आ सकते हैं, नहीं आया नहीं, I think नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे इनके पास एक और चॉइस है एस ब्रेमो। ब्रेमो को भेज सकते हैं क्योंकि दो दो सेंटर पोजीशन पे दो तगड़े प्लेयर हों तो ऊपर वाला पहले आता है, मतलब ऊपर वाला गाइस मेरा मतलब है जो स्टार्टर फाइव में टॉप का प्लेयर होता है ना वो पहले आता है। तो आगे से बात करूँ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन, मेरा captain as a star player है जे फ्लॉयड एंड मेरा vice captain as a pro player है टी ब्लैट। तो ये रही मेरी टीम गाइस, मिलता हूँ अगली वीडियो में।